देखिए यह पिछले काफी दिनों से यहां पर हुएंड कराई इस चीफ को लेकर चल रही है बेंडर में हमारे पास भी बहुत सारी लोग आए और हमने उनको अपनी तरीके से पाइंट लाके पाइंट आफ यू से जहां उनको उनकी प्राबल्स को रिटास करें की कोशिश की लेकर इन जर्रल पब्लिक के लिए हम यह आपको बता दें आपका सबसे पहले यहां पर शुक्रिया आने का यह जो आया की जो रिक्रूट्मिंट हो रही है डिफरेंट सुकूल्स में और यह गोर्मेंट एजूकेशन डिपार्टमेंट को इसकी रिक्रूट्मिंट कर रहा ह है देखिए पिछले कुछ दिनों से लगा तर इसमें एमबेजलमिंट की स्मेल आ रही है यहां पर ऐसा लग रहा है कि कुछ जो अपने आंखों के तारे हैं उनको ही जो है वह बैक डूर इंट्री करके आगे लाया जा रहा है जिस तरीके से उनकी नोटिफिकेशन पर दूसरा आज electronic का मीडिया है प्रिप्रेंट मीडिया का दोर है और सोचल मीडिया का दोर है तो जहां पर एजुकेशन डिपार्टमेंट को एक वाइड पब्लिसिटी करनी चाहिए थी इसकी उसको करने में वो नाकाम हुए है पुरी तरीके से फेल हुए है वहनुने किसी भ बहुत सारे साधन से से फिसकों कर सकते थे फैंटीज को इनसकी कर सकते थे वह लबर दार नमबर दार को सकते थे जहां पर पूरत्री किसे फेल हुए हैं उनने स्लेक्टिड लोगों को बलाया उनके हां लिये और उनको फार इंडे देरी ये कहीन है निकी जो च्रेडिब अपील करते हैं डिपी सीयो मेंडर से अपील करते हैं और कंसर्ण जडियों से मेंडर मनकोड बालाकुट और जितने भी जूम साते हैं हम यह कहना चाहते हैं यहां से वुकला आजरात यहां पर कहते हैं जब कोई पीडित होता है को दुखत होता हूं हमारे पास आता है तो हम यह आपके चैनल के मादियम से यह कहना चाहते हैं कि इस पर दुबारा से रीधिंग किया जाए और जिस तरीके से मेरे साथ ही मेरे मीडिया बाई ने पूछा कि आनलाइन एक धेतरी नोप्शन हो सकता था कि मुचा के को के मुसातथ से कि इनके दोबारा से D collagen करके करके दोबारे से और दोबारे अध्रया निकाले कैश और वार्ट सर्कूलेशन करके पूबिक की डोमैन ils में लाजए और ये बताया क्या जाए कि कुन-कुन लोग इसके हैं किस लोग को यहां पर लगाना है और इनको फिरय विडियो है और उसको वार्ड यू बंदकि है या किसे जगानेट किये कुछ भी है फूसु एवर उसको उसी वार्ड में ही लगाना चाहिए था लेकर हमने देखा है कि तीसरी चोगती या पांच भी वार्ड को या क्यों वह उस क्राइटिरियों को को रान कर जो है बाहर से लोगों को लाकर वह वाँ पर फिल्फिल किया गया यह भी एक सरा सरा जो है नाइसाफी है इसके ओपर भी एक इंवेस्टिकेशन होनी चाहिए